स्लो कंप्यूटर को फास्ट कैसे करें? एनेफटी क्या है? क्रिप्टो करंसी कैसे काम करती है? बिर्यानी कैसे बनाते हैं? सवाल चाहे जो भी हो उसे जट से यूट्यूब पर सर्च किया और फट से हजारों विडियो सामने यूट्यूब अब एक ऐसा प्लाटफर्म बन गया है जहां इसे देखने वाले करोणों हैं तो कॉंटेंट क्रिएटर्स की भी लंबी लिस्त तयार हो गई है ये क्रिएटर्स अपने कॉंटेंट से लोगों का तो दिल जीती रहे हैं ये विडियो से अच्छी खासी कमाई भी कर रहे हैं इसलिए क्रिएटर एकॉनमी भी तेजी से आगे भाग रही है एक एक एकॉनमी जो इंडिपेंडेंट क्रिएटर्स के छोटे बिजनस से मिलकर बनी है इसमें विडियो ब्लॉगर्स, कमीडियन, राइटर्स, म्यूजिशिन और इंफ्लूएंसर्स अपने कॉंटेंट या प्रॉड़क्ट को मॉनिटाइज करके पैसा कमाते हैं फिर चाहे वो विडियो पर एड चला कर हो, पेट सब्सक्रिप्शन के जरीए या फिर ब्राइंड डील से अब इस एकॉनमी को रफ्तार देने में यूट्यूब एज अ प्लाटफॉर्म एक बड़ा रोल प्ले करता है 2021 में यूट्यूब क्रियेटर्स ने देश की जीडिपी में 10,000 करोड रुपई का कॉंट्रिबीशन दिया है अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये फील भी किसी बिजनिस सेक्टर से कम नहीं रह गई है गए वो जमाने जब कॉंटेंट क्रियेटर बनने की बाद भी बेतुकी लगती थी अब ये फुल टाइम नौकरी के बराबर ही है अकेले यूट्यूब ने ही क्रियेटर एकॉनमी के तौर पर साड़े साथ लाख फुल टाइम नौकरीयों के बराबर जॉब जिनरेरेट किये हैं ये नंबर आगे चल कर और भी बढ़ने वाला है क्यूंकि यूट्यूब क्रियेटर्स के लिए मॉनिटाइजेशन के नए आप्शन और फीचर ला रहा है गूगल फॉर इंडिया इवेंट के आठवे एडिशन में इसकी जहलग भी देखने को मिली पहले बात करते हैं कॉन्टेंट की हेल्स से जुड़ी जानकारी को authentic sources से लोगों तक पहुचाने के लिए यूट्यूब बड़े-बड़े hospital के साथ collaborate करने वाला है इसकी मदद से 100 से ज्यादा medical conditions के बारे में content मनाया जाएगा अब इस important information की reach भाशा की वज़े से कम ना हो इसलिए इसे कई भाशाओं में देखने का option भी मिलेगा इसके लिए इस्तमाल होगा AI और Machine Learning के combination वारा Google product allowed ये content को translate, transcribe और dub तीनों काम करता है अब आते हैं individual creators के फायदे पर YouTube courses के नाम से अब एक नया feature जल्दी इंडिया में आने वाला है जिससे creators अपनी knowledge share करके पैसा कमा सकते हैं इसके लिए creator को अपने खुद के courses बनाने हैं और उन्हें YouTube पर launch कर देना है हाँ ये मर्जी creator की ही होगी कि उन्हें ये course free में देने हैं या इनके लिए fees charge करनी है कोर्स खरीदने वाले लोग सारा content बिना ads के देख पाएंगे courses का ये नया feature सिर्फ educational content के लिए ही नहीं है बलकि दूसरे vocational courses से जुड़ा content भी यहाँ available कराया जा सकता है फिलहाल YouTube कुछ चुनिंदा creators के साथ मिलकर अलग-अलग भाशाओं में courses लाने पर काम कर रहा है तो कुल मिलाकर बात ये है कि YouTube पर content से जुड़ी आपकी हर जरूरत का इंतजाम है और अगर आप content creator हैं तो कमाएगे कई सारे मौके भी